जय हिंद students, welcome to gangs of toppers. प्यारे बच्चों, आज हम लोग इस क्लास में हमारा जो अगला एक्सरसाइज होगा 8C profit loss and discount जो चैप्टर हमारा चल रहा है उस सीरीज को हम लोग कंटिन्यू करते हुए हम लोग Exercise 8D का क्वेश्चन हम लोग इस क्लास में कवर करेंगे। ओके, तो लेट्स बिगिन द सेशन। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है बच्चों, सिंपल सा क्वेश्चन है, बोल रहा है कि an article is marked rupees. देखिए आर्टिकल के ऊपर जो एमआरपी लिखा हुआ कितना लिखा हुआ बच्चों, देती तेरह सौ रुपया लिखा हुआ, बट क्या किया यहाँ पे शॉपकीपर है कितना में बेच दिया, दैट इज एक हज़ार एक सौ चौवालीस रुपये में बेचा। मीन्स यहाँ पे बोल सकते हैं बच्चों what is the marked price here, तो मार्क्ड प्राइस आप बोल सकते हैं कि M P is equal to rupees कितना दिया हुआ, तेरह सौ रुपया दिया हुआ है। And what is the selling price बच्चों, यहाँ पे देख सकते हैं सेलिंग प्राइस हमारा कितना दिया, selling price is equal to how much, ग्यारह सौ चौवालीस रुपये दिया है। तो बच्चों शॉपकीपर जो था वो कितना डिस्काउंट दिया, तो सिंपल से आप क्या करिएगा, मार्क्ड प्राइस में सिंपल से माइनस कर दीजिएगा, दैट इज सेलिंग प्राइस। तो marked price minus selling price क्या हो जाएगा बच्चों, दैट इज तेरह सौ हो जाएगा। तेरह सौ माइनस ग्यारह सौ चौवालीस करिएगा तो हमारा कितना होगा बच्चों बताइए, एक सौ छप्पन रुपया होगा। कितना बच्चों, एक सौ छप्पन रुपया। दिस इज योर डिस्काउंट. बच्चों आपसे जो क्वेश्चन बोल रहा है कि फाइंड द डिस्काउंट परसेंटेज, तो डिस्काउंट परसेंटेज का निकालने का सिंपल सा तरीका होगा बच्चों। यहाँ पे डिस्काउंट परसेंटेज निकालने का जो तरीका होता है बच्चों वो क्या हो जाएगा formula, that is discount is percentage is equal to कितना डिस्काउंट दे रहा शॉपकीपर, डिस्काउंट लिखिए आप सिंपल सा, और डिवाइडेड बाय एमआरपी लिखिए, डिवाइडेड बाय एमआरपी और इंटू हंड्रेड कर दीजिएगा तो you will get the discount percentage. तो देख सकते हैं बच्चों यहाँ पे एक सौ छप्पन आपका क्या निकल रहा है, दैट इज एक सौ छप्पन आपका डिस्काउंट दिया है और तेरह सौ रुपया इसका मार्क्ड प्राइस था, इंटू हंड्रेड हम लोग करेंगे तो यहाँ पे सिंपल से हमारा आंसर आ जाएगा, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा और तेरह सौ बारह से गुना करिएगा तो ऑटोमेटिक हमारा कट जाएगा। तो बारह परसेंटेज आपका यहाँ क्या हो जाएगा बच्चों, डिस्काउंट हो जाएगा। प्यारे बच्चों ये जो क्वेश्चन था ये सिंपल सा मार्क्ड प्राइस बेस्ड था। तो यहाँ पे हम लोग क्या सीखे बच्चों, यहाँ पे आप एक कॉन्सेप्ट सीखे हैं कि अगर आपके पास अगर डिस्काउंट परसेंटेज निकालना तो discount percentage always works on MRP, ठीक है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन भी काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है बच्चों। यहाँ पे देखिए बोल रहा है कि a marked price of a dining, देखिए marked price of a dining, कहीं आप दुकान गए जहाँ पे सोफा सेट हो गया, डाइनिंग टेबल वगैरह मिलता है, तो उसका जो एमआरपी लिखा हुआ था बच्चों इतना दिया हुआ था, पर शॉपकीपर क्या क्या आठ परसेंटेज आपको डिस्काउंट दिया है, तो find the selling price, find the selling price. तो बच्चों ये जो क्वेश्चन भी काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। सिंपल से हम लोग एक फॉर्मूला भी पढ़े थे और you can find without formula also with formula also. तो पहले हम लोग क्या करते हैं, विद फॉर्मूला, विद फॉर्मूला करते हैं, विदाउट फॉर्मूला मेथड वन हम लोग काउंट करते हैं। तो बच्चों आपको सिंपल से सेलिंग प्राइस निकालना है, तो सेलिंग प्राइस सिंपल से क्या होता है, मार्क्ड प्राइस आपका कितना दिया हुआ और उसमें से कितना percent discount, eight percentage of the marked price, यही तो क्वेश्चन बोल रहा है।
कि जो प्राइस उसका था उसमें से आठ परसेंट वो डिस्काउंट दे दिया, तो you will get the selling price. यहाँ पे कितना हो जाएगा बच्चों, डेट इज तेईस हज़ार छः सौ रुपये यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे काउंट कर रहा है। यहाँ से आठ बाई हंड्रेड इंटू कितना हो जाएगा बच्चों, that is two three double six हो जाएगा। और यहाँ पे कितना हो जाएगा, हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं जी, ये two three six zero zero two six double zero zero हम लोग यहाँ सिंपल से कॉमन ले सकते हैं, तो टू सिक्स डबल जीरो हो जाएगा। और यहाँ पे कितना बचेगा, one minus eight by thousand बचेगा। ओके बच्चों, तो यहाँ पे हम लोग फर्दर क्या कर सकते हैं बच्चों, that is two three six double zero, इसके नीचे कुछ नहीं तो एलसीएम वन हो जाएगा, तो इंटू क्या हो जाएगा, डेट इज देखिए एक सौ माइनस आठ कितना हो जाएगा, डेट इज नाइन्टी टू हो जाएगा, नाइन्टी टू बाई हंड्रेड हो जाएगा। ये दोनों को सिंपल से कैंसिल करिए तो आपका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पे देखिएगा जब यहाँ पे हम लोग that is two three six को हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे नाइन्टी टू से, तो हमारा जो आंसर होगा बच्चों वो हो जाएगा इक्कीस हज़ार सात सौ बारह रुपये होगा। कितना बच्चों, इक्कीस हज़ार सात सौ बारह, सिंपल से इक्कीस हज़ार सात सौ बारह। तो ये आपका सिंपल से हम लोग यहाँ पे आंसर निकाल चुके हैं। This is the selling price of the dining table. बच्चों यहाँ पे अगर प्यारे बच्चे यहाँ पे अगर ऑब्जर्वेशन अगर थोड़ा सा ऑब्जर्व करें तो this is the market price, यहाँ पे बोल सकते हैं ये मार्केट प्राइस हमारा है ना, तो this is the market price, ये हमारा क्या सेलिंग प्राइस है, ये हमारा मार्केट प्राइस है। और ये हमारा क्या था बच्चों, डिस्काउंट परसेंटेज था, यहाँ हमारा डिस्काउंट परसेंटेज था। तो यहाँ से हम लोग एक फॉर्मूला निकाल सकते हैं बच्चों, विथ रेस्पेक्ट सेलिंग प्राइस का निकाल सकते हैं फॉर्मूला, जब आपके पास मार्केट प्राइस दिया हो और साथ में डिस्काउंट परसेंटेज दिया हो। तो सिंपल से सेलिंग प्राइस का फॉर्मूला हो जाएगा यहाँ पे वन हंड्रेड माइनस क्या करिए, hundred minus discount percentage divided by hundred, और यहाँ पे सिंपल से होल हम लोग कर देंगे that is into market price. अब बच्चों अब यहाँ पे जो सॉल्यूशन हमारा था, इस सॉल्यूशन को आप कंपेयर करिए। देखिए अगर सॉल्यूशन को अगर हम लोग कंपेयर करना चाहते हैं तो देखिए यहाँ पे आपका क्या लिखा हुआ बच्चों, देखिए ये that is equal to mark price, और यहाँ पे hundred minus discount percentage ninety two हो गया, और नीचे हमारा क्या था हंड्रेड लिखा हुआ। तो बच्चों बोल सकते हैं ये आपका एक फॉर्मूला बन गया है, how to find the selling price when the marked price and the discount percentage given, then you can use this formula. Okay, तो प्यारे बच्चों ये क्वेश्चन आपको अच्छा लगा होगा। तो अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन भी काफ़ी इजी क्वेश्चन है बच्चों। यहाँ पे सिंपल सी बात हो रही है, एक रिस्ट वॉच के बारे में बात हो रही है। तो बोल रहा है wrist watch is available at a discount of nine percentage, ठीक है, and the list price of the watch is how much, that चौदह सौ रुपया। आपको निकालना find the discount given and also find the selling price. तो सिंपल से अगर आप डिस्काउंट आपको निकालना है बच्चों, तो डिस्काउंट निकालने का सिंपल से कितना परसेंट डिस्काउंट दे रहा है, नाइन परसेंटेज है। तो नाइन परसेंटेज ऑफ कितना एमआरपी, तो एमआरपी बोलिए मार्क प्राइस बोलिए, तो नाइन परसेंटेज क्या होगा, nine percentage of what, that is चौदह सौ। अब इसका हम लोग जब multiply that is nine divided by hundred into one four double zero, इसको आप सॉल्व करिएगा तो कितना हो जाएगा बच्चों, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल हो जाएगा, और आपको पता है कि चौदह को नौ से गुना करिएगा तो कितना आ जाएगा, एक सौ छब्बीस आएगा। तो बच्चों यहाँ बोल सकते हैं कि एक सौ छब्बीस रुपये यहाँ पे डिस्काउंट दिया है, ठीक है। अगला देखिए, Find the selling price. आपको पता है कि सेलिंग प्राइस इक्वल टू होता है मार्क्ड प्राइस माइनस डिस्काउंट। क्या होता है बच्चों? मार्क्ड प्राइस माइनस डिस्काउंट। अब मार्क्ड प्राइस यहाँ पे कितना? चौदह सौ रुपया है। इसमें से शॉपकीपर कितना दिया इसको डिस्काउंट? एक सौ छब्बीस रुपया। तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा? बारह सौ चौहत्तर रुपया यहाँ पे सो ये जो कस्टमर है उसको पे करना पड़ेगा टू द शॉपकीपर। तो इजी क्वेश्चन था, सिंपल सा। देखिए बच्चों, जो हम लोग बेसिक पढ़ चुके हैं उस बेसिक पे ही क्वेश्चन हमारा यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पे बोल रहा है कि shopkeeper sells an article of rupees इतना after allowing a discount of ten percentage. तो देखिए ये जो क्वेश्चन दिया हुआ बच्चों यहाँ पे सिंपल से हम लोग क्या एज्यूम करेंगे, लेट द लिस्ट प्राइस, हम लोग लेट द लिस्ट प्राइस बोलिए, मार्क्ड प्राइस बोलिए, बोथ आर सेम, ओके। तो लिस्ट प्राइस हम लोग सिंपल से मान लेंगे एक्स, ओके। अब देखिए यहाँ पे बोल रहा है सेलिंग प्राइस आपको दे दिया है, मीन्स एसपी आपके पास दे दिया है, दैट इज two four eight point five zero दे दिया है। और what is the discount percentage हमारा कितना दिया बच्चों? टेन परसेंटेज दिया है। तो देखिए बच्चों अभी अगर इससे पहले अगर क्वेश्चन देखें तो यहाँ पे हम लोग एक फॉर्मूला सीखे थे, how to find the selling price when the discount percentage and the mark price is given. बस इसी फॉर्मूला को हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे बच्चों, यूज करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे यूज करेंगे तो देख सकते हैं क्या यहाँ पे क्या होगा। What is the formula of the selling price, अभी जस्ट लिख सकते हैं सेलिंग प्राइस इज इक्वल टू क्या होता है, हंड्रेड माइनस डिस्काउंट कहता हूँ, हंड्रेड माइनस डिस्काउंट परसेंटेज है डिवाइडेड बाय हंड्रेड हो जाएगा। और जब इसको हम लोग सिंपल से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा बच्चों, that is how much, that is marked price, ठीक है, मार्क्ड प्राइस या लिस्ट प्राइस। अब हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे सब्सटीट्यूट, ये जो पूरा डाटा को हम लोग यहाँ पे सब्सटीट्यूट करने वाले हैं। तो सिंपल सा सब्सटीट्यूशन में जो होगा that is two four eight point five zero हो जाएगा and that is equal to hundred minus discount, that is hundred minus ten कितना हो जाएगा, दैट इज नाइन्टी हो जाएगा, नाइन्टी बाई हंड्रेड। और what is the value of list price है एक्स हो जाएगा। अब हम लोग सिंपल से इसको सॉल्व करते हैं। जब एक्स को हम लोग सॉल्व करेंगे बच्चों यहाँ पे तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा that is two four eight point five zero into हमारा हंड्रेड हो जाएगा, डिवाइड बाई कितना होगा नाइन्टी हो जाएगा। बच्चों इसको सॉल्व करिए तो टू फोर एट फाइव जीरो हो जाएगा एंड डिवाइड बाई नाइन्टी हो जाएगा। तो यहाँ से दो जीरो हमारा कैंसिल हो जाएगा। अब जब इसको बच्चों इसको सॉल्व करेंगे ना, इसको डेसिमल पार्ट, इसको देखिए इसका जो आंसर आएगा that is two seven six point eleven. तो ये आपका इसका कॉस्ट, इसका मार्क्ड प्राइस होगा। क्या होगा बच्चों, मार्क्ड प्राइस होगा। तो मार्क्ड प्राइस आपका अप्रोक्स इतना आएगा, उसमें से क्या किया दस परसेंटेज वो डिस्काउंट किया, तो इसको इतना पैसा पे करना पड़ रहा है, ठीक है। इजी क्वेश्चन था बच्चों, यहाँ पे सिंपल से जो कॉन्सेप्ट आपको पढ़ाया गया है उस कॉन्सेप्ट को यूज करके ही आपको बनाना है। What is the formula of selling price when the marked price and the discount percentage given, बस ये फॉर्मूला यूज करिए, आप आंसर आपके पास आ जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, बोल रहा है shopkeeper buys an article of rupees है, कितना बोल रहा है, जैसे चार सौ पैंतालीस रुपया, and he marked it above twenty percentage above the cost price. Find the marked price of the article, find the selling price of the discount percentage given, find the percentage discount by him if the if he is going to sell. देखिए यहाँ पे क्या हुआ, तीन क्वेश्चन आपके पास दे दिया है। कितना क्वेश्चन दिया है, तीन तीन क्वेश्चन आपको दिया है। पहला क्वेश्चन बोल सकते हैं यहाँ पे बच्चों, पहला हम लोगों को क्या करना है, मार्क्ड प्राइस निकालना है। तो बच्चों यहाँ पे देख सकते हैं अगर मार्क्ड प्राइस निकालना है तो सीपी ऑलरेडी पता है, सीपी कितना दिया है यहाँ पे देख सकते हैं चार सौ पचास रुपये सीपी दिया है। अब क्या है कि ट्वेंटी परसेंटेज, अब यहाँ पे जो एमआरपी जो है बच्चों, या एमआरपी या मार्क्ड प्राइस बोलिए, वो सीपी जो था ही वो था plus twenty percentage of the CP यहाँ पे इंक्रीमेंट हुआ। क्या हुआ बच्चों, ट्वेंटी परसेंटेज ऑफ द सीपी यहाँ पे इंक्रीमेंट हुआ है, तो चार सौ पचास हो जाएगा प्लस हमारा कितना ट्वेंटी परसेंटेज बाई हंड्रेड इंटू कितना हो जाएगा चार सौ पचास हो जाएगा। तो जो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा हमारा, तो कितना हो जाएगा बच्चों चार सौ पचास और प्लस हम लोग सिंपल से क्या करेंगे नब्बे को ऐड कर देंगे तो हमारा कितना होगा पाँच सौ चालीस। तो this is the marked price. तो आपका आंसर पहला आ गया, कितना हो जाएगा बच्चों पाँच सौ चालीस रुपये इसका क्या हो जाएगा मार्क्ड प्राइस हो जाएगा। अब देखिए दूसरा क्वेश्चन बोल रहा है कि आपके पास मार्क्ड प्राइस दिया हुआ, मार्क्ड प्राइस कितना दिया पाँच सौ चालीस रुपये दिया। अब यहाँ पे शॉपकीपर क्या कर रहा है, डिस्काउंट दे रहा है, कितना परसेंट, दस परसेंट डिस्काउंट दे रहा है। तो बच्चों यहाँ पे सेलिंग प्राइस निकाल सकते हैं ना, सेलिंग प्राइस का फॉर्मूला जस्ट बताए थे हंड्रेड माइनस डिस्काउंट परसेंटेज, तो हंड्रेड माइनस डिस्काउंट कितना होगा नाइन्टी होगा, नाइन्टी बाई हंड्रेड इंटू कितना हो जाएगा दैट इज फाइव फोर जीरो, दो जीरो से दो जीरो हमारा कैंसिल हो जाएगा, तो कितना होगा बच्चों दैट इज आपका जो आंसर आने वाला है वो आपका आ जाएगा अप्रोक्स फोर एट सिक्स होगा। कितना हो जाएगा फोर एट सिक्स, ये आपका सेलिंग प्राइस होगा। अब देख सकते हैं बच्चों बोल रहे हैं कि ये आपका सेलिंग प्राइस हो गया, तो ये आपका दूसरा क्वेश्चन हो गया दैट इज फोर एट सिक्स है। अब देखिए अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि find the percentage discount if is going to sell four nine six point eight zero. तो बच्चों यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग ये क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, मार्क्ड प्राइस आपका कितना दिया हुआ है डेट इज पाँच सौ चालीस दिया हुआ है। अब यहाँ पे सेलिंग प्राइस कितना दिया हुआ बच्चों डेट इज फोर नाइन सिक्स पॉइंट एट जीरो। तो हम लोग यहाँ पे सिंपल से निकाल सकते हैं डिस्काउंट, क्या निकाल सकते हैं बच्चों डिस्काउंट। तो डिस्काउंट निकाल के निकालने का सिंपल सा तरीका क्या होता है बच्चों, marked price minus the selling price. तो कितना आ जाएगा डिस्काउंट हमारा हो जाएगा डेट इज तैंतालीस पॉइंट टू जीरो। कितना होगा बच्चों, जब हम लोग पाँच सौ चालीस को सब्ट्रैक्ट करेंगे nine four nine six point eight zero को, तो हमारा डिस्काउंट कितना होगा that is this the discount. Okay, अब ये आपका डिस्काउंट अगर निकल गया तो हम लोग यहाँ पे बच्चों क्या कर सकते हैं, we can find the discount percentage. तो डिस्काउंट परसेंटेज निकालने का सिंपल सा तरीका क्या हो जाएगा, that is discount percentage is equal to कितना डिस्काउंट हुआ दैट इज फोर थ्री पॉइंट टू जीरो, और किस मार्क प्राइस हमारा कितना निकला था पाँच सौ चालीस, और सिंपल से हम लोग यहाँ पे हंड्रेड से गुना कर देंगे तो यहाँ पर देखिए फोर थ्री टू जीरो हो जाएगा डिवाइडेड फाइव फोर जीरो, यहाँ से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा। हम लोग फर्दर इसको सॉल्व करेंगे तो अप्रोच देखिए कि यहाँ पे आठ परसेंटेज का यहाँ पे डिस्काउंट हुआ है, आठ परसेंटेज का यहाँ कितना हुआ बच्चों डिस्काउंट हुआ है। तो बच्चों ये जो क्वेश्चन था ये कहाँ पे सिंपल सा तीन क्वेश्चन आपके पास दिया हुआ था। पहला क्वेश्चन आपका था, आपका था कि ये शॉपकीपर बाइज एन आर्टिकल, मीन्स यहाँ पे सिंपल सा cost price of the particles दिया हुआ था। You are going to find the marked price, marked price निकल गया था, डिस्काउंट दिया गया, डिस्काउंट दिया गया था सेलिंग प्राइस निकाल सकते हैं बच्चों। और डिस्काउंट परसेंट। अब अगला जो क्वेश्चन दिया हुआ था कि shopkeeper is going to sell at rupees four nine six point eight zero, तो यू आर, यहाँ आपको निकालना था find the discount percentage, find the. तो यहाँ पे सिंपल से हम लोग क्या किए, यहाँ पे हम लोग सिंपल सा फॉर्मूला लगा दिए। कौन सा फॉर्मूला लगाया हुआ तो बच्चों बताइए, सिंपल से यहाँ पे फॉर्मूला हमारा लगा कितना डिस्काउंट हुआ, what is the marked price and into hundred करिएगा तो you can you will get the discount percentage. Okay, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। ये जो क्वेश्चन है ये भी क्वेश्चन काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है बच्चों। यहाँ पे देखिए बोल रहा है कि यहाँ पे लिस्ट प्राइस दिया हुआ है ऑलरेडी आठ सौ रुपया दिया हुआ है और डिस्काउंट कितना पंद्रह परसेंट डिस्काउंट, डिस्काउंट दिया, डिस्काउंट दिया हुआ है। तो यहाँ पे बच्चों देख सकते हैं लिस्ट प्राइस बोलिए मार्क प्राइस बोलिए, हम लोग बोल सकते हैं लिस्ट प्राइस। तो लिस्ट प्राइस आपका यहाँ पे कितना दिया हुआ बच्चों, डेट इज आठ सौ रुपया दिया हुआ है। अब यहाँ पे कितना डिस्काउंट, डिस्काउंट परसेंटेज हो रहा है, पंद्रह परसेंटेज का डिस्काउंट परसेंटेज हो रहा है। तो यहाँ पे हम लोग सिंपल सा फॉर्मूला यूज लगा करके क्या निकाल सकते हैं बच्चों, सेलिंग प्राइस निकाल सकते हैं। अब क्या निकालना है दूसरा कि find the cost price of the article if the profit is going to make इतना। तो यहाँ से हम लोग सेलिंग प्राइस निकाल सकते हैं ना। तो सेलिंग प्राइस हमारा कितना हो जाएगा बच्चों, selling price will be equal to कितना, डिस्काउंट कितना पंद्रह परसेंट दे रहा है, तो एटी फाइव कितना हंड्रेड माइनस डिस्काउंट, तो eighty five divided by hundred into हम लोग क्या करेंगे आठ सौ करेंगे, तो हम लोग दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, तो you will get the selling price. और सेलिंग प्राइस कितना होगा बच्चों, आठ सौ, छः सौ अस्सी रुपये हमारा सेलिंग प्राइस हो गया। अब क्या हुआ, हम लोग यहाँ पे सेलिंग प्राइस ऑलरेडी पता है कितना, छः सौ अस्सी रुपये पता है। अब प्रॉफिट परसेंटेज आपको पता है कितना बच्चों, यहाँ पे तेईस या उनचालीस से चालीस बाई तीन परसेंटेज दिया हुआ है। अब आपको निकालना है फाइंड द कॉस्ट प्राइस। देखिए बच्चों यहाँ पे ऑलरेडी आपको सेलिंग प्राइस पता है, प्रॉफिट परसेंटेज पता है, you can find the selling price, you can find the cost price, you can find the cost price. तो बच्चों यहाँ पे सिंपल से हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे हम लोग क्या लगा सकते हैं, फॉर्मूला लगा सकते हैं, how to find the CP when SP is given and the profit percentage is given. तो यहाँ पे सिंपल सा फॉर्मूला था hundred divided by hundred plus profit percentage, और यहाँ पे सिंपल से क्या करेंगे बच्चों, इंटू एस पी से हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे। तो देखिए क्या होगा, हंड्रेड से हंड्रेड यहाँ पे आ जाएगा हमारा, यहाँ पे हंड्रेड हो जाएगा प्लस है कितना हो जाएगा चालीस बाई तीन हो जाएगा, और इंटू हम लोग कितना करेंगे डेट इज एस पी हमारा कितना छः सौ अस्सी है, कितना बच्चों छः सौ अस्सी। तो यहाँ पे सिंपल सा छः सौ अस्सी हम लोग यहाँ पे लिख लेंगे। फर्दर हम लोग इसको सॉल्व करते हैं बच्चों, यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा देखिए। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे देख सकते हैं कितनी आसानी से हम लोग क्या कुछ क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे अगला फर्दर क्या हो जाएगा, हंड्रेड आ जाएगा यहाँ पे, इसके नीचे कुछ नहीं, एलसीएम वन हो जाएगा, तीन सौ हो जाएगा, तीन सौ प्लस चालीस कितना हो जाएगा तीन सौ चालीस हो जाएगा, और इंटू कितना हो जाएगा थ्री हो जाएगा, ये तीन ऊपर चला जाएगा, इंटू हमारा कितना हो जाएगा बच्चों सिक्स एट जीरो होगा। ओके, अब हम लोग फर्दर इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा बच्चों, देखिए यहाँ जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर हो जाएगा डेट इज थ्री इंटू इतना। तो यहाँ पे देखिए ये जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, कितना हो जाएगा सत्रह दूनी चौंतीस होता है, और यहाँ पे चार से हो जाएगा हमारा, ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तीन दूनी छः, मीन्स हमारा आंसर कितना होगा छः सौ रुपये आपका क्या हो जाएगा बच्चों, cost price of the article, cost price of the article आपका छः सौ होगा, और मार्केट प्राइस हमारा कितना दो आठ सौ था, डिस्काउंट पंद्रह परसेंट डिस्काउंट दिया है, तो you will get the selling price that छः सौ अस्सी। ओके, देखिए बच्चों ये जो क्वेश्चन था, ये जो क्वेश्चन काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था बच्चों, और इस तरह का क्वेश्चन आपको बना के खुद से देखना पड़ेगा बच्चों। तो बाकी हम लोग इस क्लास में एक और क्वेश्चन कर लेते हैं जो कि आपके लिए होमवर्क रहेगा। सिंपल सा एक्सप्लेनेशन यहाँ पे दे दिया जाएगा, आपको क्या करना है, इस होमवर्क को कंप्लीट करना है और आपको कमेंट सेक्शन में आंसर करना पड़ेगा कि sir what is the answer of this part. Okay, तो देखते हैं कौन कौन सा बच्चा इस क्वेश्चन को सॉल्व करता है। तो देखिए बच्चों यहाँ पे सिंपल से क्वेश्चन बोल रहा है कि an article is going to marked, देखिए मार्क्ड प्राइस दे दिया आपका, and by selling it at a discount twelve percentage the shopkeeper the dealer makes a profit of ten percentage, find the selling price of the article. तो सिंपल सी बात हम लोग बच्चों यहाँ पे मार्क्ड प्राइस आपका दिया हुआ कितना, मार्क्ड प्राइस आपका दिया हुआ दो हज़ार पाँच सौ, दो हज़ार दो सौ पचास दिया, डिस्काउंट परसेंटेज आपका दिया कितना, बारह परसेंटेज दिया। तो सिंपल से हम लोग यहाँ पे निकाल सकते हैं सेलिंग प्राइस। तो बच्चों यहाँ पे सेलिंग प्राइस निकालने का तरीका क्या होगा, हंड्रेड माइनस डिस्काउंट कितना हो जाएगा, दैट इज एटी एट हो जाएगा, एटी एट बाई हंड्रेड हो जाएगा, इंटू कितना हो जाएगा, टू टू फाइव जीरो हो जाएगा। अब हम लोग इसको क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। जहाँ एक जीरो से एक जीरो हमारा कैंसिल हो जाएगा, ये पाँच दूनी दस हो जाएगा, और यहाँ पे कितना हो जाएगा बच्चों, फोर और फाइव हो जाएगा, पैंतालीस हो जाएगा, और यहाँ से इसको काटेंगे तो चौवालीस हो जाएगा। अब क्या करना है, चौवालीस को सिंपल से पैंतालीस से गुना करेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा बच्चों, उन्नीस सौ कितना हो जाएगा, अस्सी रुपया। तो उन्नीस सौ अस्सी आपका क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पे आपका सेलिंग प्राइस होगा, कितना होगा, उन्नीस सौ अस्सी is will be your selling price. तो बच्चों यहाँ पे सिंपल से आपको मल्टीप्लिकेशन तो आता ही होगा, सिंपल से मल्टीप्लाई करके देखिएगा तो आपका उन्नीस सौ अस्सी आएगा। ओके, अब देखिए यहाँ पे आपको क्वेश्चन पता चल गया कि सेलिंग प्राइस आपको पता है उन्नीस सौ अस्सी आपका सेलिंग प्राइस है, आपका यहाँ पे प्रॉफिट परसेंटेज कितना हो रहा है बच्चों, दैट इज टेन परसेंटेज हो रहा है। तो यहाँ से आप क्या निकाल सकते हो, तो सीपी निकाल सकते हैं। सीपी का भी जस्ट फॉर्मूला बताया कि how to find the CP. तो बच्चों ये आपको फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, ये वाला फॉर्मूला आपका सीपी का था, तो ये सीपी का हम लोग अगेन हम लोग यहाँ पे अगला भी क्वेश्चन में यूज करेंगे। तो सीपी इज इक्वल टू क्या होता है बच्चों, हंड्रेड हो जाएगा यहाँ पे, और हंड्रेड डिवाइडेड बाई हंड्रेड प्लस क्या होगा, प्रॉफिट परसेंटेज होगा, एंड प्रॉफिट हमारा परसेंटेज कितना होगा, दस परसेंटेज का हुआ है, तो दस लिख देंगे, और सिंपल से हम लोग क्या करेंगे, इंटू गुणा कर देंगे दैट इज उन्नीस सौ अस्सी से, तो हमारा कितना हो जाएगा, दैट इज एक सौ, ये डिवाइडेड बाई एक सौ दस हो जाएगा, इंटू कितना हो जाएगा, दैट इज उन्नीस सौ अस्सी हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, और हम लोग यहाँ पे इसे काट सकते हैं इसको, तो वन से हो जाएगा और यहाँ पे एट से हो जाएगा, तो मीन्स कितना हो जाएगा अठारह सौ, कितना होगा अठारह सौ। तो अठारह सौ आपका क्या निकल गया बच्चों, this is the cost price, this is the cost price of the article. ठीक है, तो बच्चों यहाँ से आसानी से हम लोग सेलिंग प्राइस निकाल चुके हैं, हम आसानी से हम लोग कॉस्ट प्राइस निकाल चुके हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन भी इजी क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है। तो यहाँ पे क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि अब by selling an article of twenty percent discount the shopkeeper gains twenty five percentage, if the selling price of the article is this one, find the mark price and find the cost price. देखिए बच्चों ये भी क्वेश्चन काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है बच्चों। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एसपी हमारा दिया हुआ कितना दिया हुआ, एसपी हमारा वन फोर फोर दिया हुआ है। यहाँ पर डिस्काउंट परसेंटेज भी आपको पता है कितना दिया हुआ बच्चों, दैट इज ट्वेंटी परसेंटेज डिस्काउंट दिया। तो you can find the mark price. अभी जस्ट फॉर्मूला आपको बताए थे, ये फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, क्या होता है बच्चों, यहाँ पे देख सकते हैं hundred S P is equal to hundred minus discount percent, बस इसी फॉर्मूला को यूज कर लेंगे। एस पी हमारा कितना दिया one four four zero is equal to hundred minus discount कितना अस्सी हो जाएगा, अस्सी बाई हंड्रेड। और मार्क्ड प्राइस अगर नहीं मालूम तो लेट हम लोग मार्क्ड प्राइस को क्या मान लेंगे बच्चों, मार्क्ड प्राइस भी एक्स, तो यहाँ पे मार्क्ड प्राइस का एक्स मान लिए तो एक्स हो जाएगा। यहाँ पे एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ से हम लोग क्या कर सकते हैं, काट सकते हैं, कितना हो जाएगा बच्चों, चार दूनी आठ हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। यहाँ से एक्स इजकल टू कितना हो जाएगा, that is one four four zero into कितना होगा फाइव डिवाइडेड बाई कितना होगा फोर। यहाँ से हम लोग इसको काट सकते हैं, कितना से काटेंगे दैट इज चार तीन बारह हो जाएगा और आठ तीन चौबीस हो जाएगा। ठीक है, अब इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों तो कितना आ जाएगा हमारा, दैट इज निकालिए तो how much we are going to get the marked price, तो मार्क्ड प्राइस हमारा जो होगा बच्चों वो कितना हो जाएगा, देखिए दैट इज 190, कितना होगा बच्चों 190 और 0 मीन्स ये 1900 हो जाएगा। कितना होगा बच्चों 1900, 1900 will be your marked price. तो ये जो क्वेश्चन आपका दिया हुआ था बच्चों यहाँ पे 1900 आपका क्या निकल गया, मार्क्ड प्राइस निकल गया, ठीक है। अब मार्क्ड प्राइस निकल गया अगर 1900 तो हमारा जो अगला क्वेश्चन होगा वो कैसे बनेगा देखिए। अब जब मार्क्ड प्राइस निकल गया तो ऑलरेडी आपको पता है यहाँ पे बच्चों पहला आंसर हम लोग निकाल चुके हैं कि what is the marked price उन्नीस सौ रुपया। अब देखिए यहाँ सेलिंग प्राइस आपको पता है, सेलिंग प्राइस आपका कितना दिया, that is one four four zero दिया। अब what is the gain percentage कितना मालूम है बच्चों, गेन परसेंटेज आपका मालूम है दैट इज ट्वेंटी फाइव परसेंटेज, ठीक है। अब तो यहाँ से हम लोग क्या निकालते हैं, सीपी निकाल सकते हैं। अगेन वही फॉर्मूला लगाएंगे, हंड्रेड डिवाइड में one twenty five means hundred plus gain percentage into कितना हो जाएगा, सेलिंग प्राइस वन फोर फोर जीरो। अब यहाँ पे सिंपल से इसको उड़ा देंगे तो यहाँ चार हो जाएगा, यहाँ पाँच हो जाएगा। फर्दर हम लोग इसको भी काट सकते हैं तो कितना हो जाएगा, दैट इज पाँच दिन दस हो जाएगा और यहाँ पे चौवालीस है तो आठ पच्चीस चालीस हो जाएगा, फिर आठ पच्चीस चालीस हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या करें, टू एट एट को सिंपल से क्या करेंगे, दो चार से गुना करेंगे तो हमारा कितना आंसर हो जाएगा, आठ चौक बत्तीस हो जाएगा, आठ चौक बत्तीस से तीन पैंतीस हो जाएगा और चार दिन आठ तीन ग्यारह। मीन्स देख सकते हैं बच्चों what is the cost price of the article ग्यारह सौ बावन रुपया। तो दिस ग्यारह सौ बावन रुपया will be the cost price. तो प्यारे बच्चों आज हम लोग क्या करते हैं, इसी क्लास में इतने ही तक कवर करते हैं, बाकी हम लोग रिमेनिंग जो क्वेश्चन बचा हुआ बच्चों वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। तो बच्चों प्यारे बच्चों सेशन कैसा लगा प्लीज़ सेशन को लाइक करिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और जो बच्चे चैनल को सब्सक्राइब किए थैंक यू वेरी मच। और बच्चों इस सेशन को शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ ताकि, ताकि उन लोगों को भी ये जो हम लोग सिंपल सा जो हमारा एक फ्री इनिशिएटिव लिया गया है उसको हेल्पफुल हो। बाकी बच्चों फिलहाल इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you and thank you very much for discussion.